cipla का टेक्निकल एनालिसिस, उसका प्राइस रेंज के लिए काफ़ी बार सजेशन आया हुआ है कमेंट सेक्शन में, बट मैं एक सही टाइम का इंतज़ार कर रहा था सो that आप लोग को सही टाइम पे सही नॉलेज मिल सके और आप लोग का भी एक्सपीरियंस हो सके, राइट। तो इसमें अगर आप लोग देखोगे तो काफ़ी सारा जो भी हम लोग पांच टाइप का टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर हम लोग बात करेंगे, पांचों में एक दो थोड़ा सा डिफ्लेक्शन है, बाकी तीनों का कंफर्मेशन आपको पूरा फेस टू फेस पूरा क्लियर पिक्चर दिख जाएगा और उसके साथ हम लोग फंडामेंटल भी थोड़ा सा बात कर लेंगे। ओके, तो आखिर तक वीडियो को जरूर देखिएगा सो that आपका जो भी इन्वेस्टमेंट decision है cipla के ऊपर वो वाला क्लियर हो सके और जितना भी डिलेमा है उससे आप बाहर आ सके, करेक्ट। तो नमस्कार दोस्तों, Market Delight में आपका स्वागत है। तो हम लोग बिना टाइम वेस्ट के चलते हैं cipla के पास। तो cipla में आप लोग देख पाओगे कि 51,622 करोड़ का कंपनी है, मतलब लार्ज कैप कंपनी है और आरओसी यहाँ पे 10.94 दिखा रहा है, जो कि पीयर्स कंपैरिजन अगर करेंगे लास्ट पाँच साल का बाकी सब कंपनी के साथ, बाकी सब फार्मा कंपनी के साथ जो कि लीडिंग है अभी इंडियन मार्केट में, लीडिंग फार्मा सेक्टर है, तो इसमें हम लोग सबसे कम हम लोग को मिलेगा cipla का, बाकी सबका इससे ऊपर तो है ही लास्ट पाँच साल में अगर आरओसी देखा जाए तो। और सबसे अच्छा हम लोग का औरोबिंदो फार्मा का है, ऑलरेडी वीडियो अपलोड हो चुका है और उसमें अच्छा खासा, उसमें हम लोग जैसे टेक्निकल एनालिसिस किए थे उसमें अच्छा खासा उछाल आया भी था, अभी थोड़ा सा करेक्शन आया हुआ है। फिर आगे की क्या होगा ऑलरेडी मैं वीडियो में बात कर चुका हूँ, आप लोग वीडियो को देख सकते हो, करेक्ट। तो यहाँ पे टोरेंट फार्मा भी हम लोग बात करेंगे, इसके ऊपर एक टेक्निकल एनालिसिस बनाएंगे आगे टाइम पे। ओके, तो पीयर्स कंपैरिजन में मैं दिख-, दिखा दिया कि आपको इलेवन पॉइंट, इलेवन परसेंट के आसपास है, जो कि बहुत कम है, जो कि बीस परसेंट के नीचे होता है, हम लोग उसको थोड़ा सा कम परफॉर्मिंग स्टॉक मानते हैं, करेक्ट। उसके बाद हम लोग चलते हैं डेट पे। डेट देख लीजिए कि यहाँ पे 2816 करोड़ का है, जो डेट टू इक्विटी रेशियो निकल के आता है 0.18, ठीक ठाक है, कोई दिक्कत की बात है नहीं। प्लेस परसेंटेज जीरो है यहाँ पे, जैसे आप लोग देख पा रहे हो प्लेस परसेंटेज पूरा जीरो है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। प्रोमोटर होल्डिंग यहाँ पे सबसे बड़ी दिक्कत की बात यहीं पे आता है, जो नेगेटिव माइनस पॉइंट अगर प्रॉज एंड कॉन्स निकालोगे ना तो कॉन्स में एक, एक चीज़ आपको आ जाएगा प्रोमोटर होल्डिंग, जाके जो कि 36% है और 50% से नीचे है। 50% से नीचे होता है तो हम लोग का थ्रेशोल्ड के, थ्रेशोल्ड का जो 50% है उससे नीचे अगर होता है तो हम लोग का उसमें इन्वेस्टमेंट का decision लेने में थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, करेक्ट। उसके बाद तीन साल का कैश फ्लो पॉजिटिव है और पाँच साल का कैश फ्लो भी पॉजिटिव है, करेक्ट। तो इसमें कोई दिक्कत की बात है नहीं। और प्रॉफिट लॉस में देख लेते हैं क्या होता है। प्रॉफिट लॉस में नेट प्रॉफिट में कंसिस्टेंटली ग्रो किया हुआ है, काफ़ी टाइम पे पॉजिटिव भी है, उसमें भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो दिक्कत की बात यहाँ पे कौन सा नेगेटिव पॉइंट आ रहा है? नेगेटिव पॉइंट आ रहा है कि 11% का आरओसीई और आपका promoter holding less than 50%, correct. तो इसमें थोड़ा आपको देखने के लिए बात है, इसमें आप लोग क्या decision लोगे आप लोग को हिसाब से। अगर मेरे को अगर रेटिंग देने के लिए बोलोगे तो मैं 7 दूंगा आउट ऑफ 10, ओके। उसके बाद हम लोग सीधा टेक्निकल पे चलते हैं। टेक्निकल क्या बोल रहा है, फाइव एट थर्टीन चार्ट में आप लोग को दिखेगा कि यहाँ पे नेगेटिव ट्रेंड दिख रहा है, तो एक बार अच्छा खासा कंसोलिडेशन हुआ, फिर नीचे जाने के लिए कोशिश कर रहा है। तो ये वाला कितना सही है और कितना गलत, एक बार हम लोग इसका जस्ट अपर वाला जो टाइम फ्रेम है उसमें चेक कर लेते हैं। यहाँ पे भी आप लोग को यहाँ पे क्रॉसओवर देखने के लिए मिलेगा लगभग मार्च तीस फर्स्ट अप्रैल के आसपास। उसके बाद काफ़ी अच्छा खासा उछाल आया था और यहाँ पे इंटेंसिटी भी काफ़ी अच्छा खासा था। उसके बाद यहाँ पे फ्लैटन होने के लिए कोशिश कर रहा है इसका इंटेंसिटी, जो भी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का इंटेंसिटी रहता है ना, वो फ्लैट होने के लिए कोशिश कर रहा है। तो इसमें अभी कंसोलिडेशन करने के लिए बाकी है, क्योंकि ऑलरेडी वन डे में कर चुका है, अभी वन वीक में करेगा। वन वीक में कंसोलिडेशन अगर होता है तो आप लोग एक दो दिन के लिए जो स्विंग ट्रेड होता है, छोटा मोटा जो ट्रेड होता है लगभग वन टू टू परसेंट का, वो आप ट्रेड कर सकते हो। कौन सा रेंज कैसे करना है आपको मैं आगे बताते जाऊंगा, आप वीडियो के साथ बने रहिए। तो यहाँ पे ये जो कंफर्मेशन है, इसको जो भी है हम लोग जो जैसे डिसाइड किए कि यहाँ पे कंसोलिडेशन होने वाला है, ये कितना सही है कितना गलत, हम लोग एक बार वन मंथ में देख लेंगे। वन मंथ में यहाँ पे नीचे मतलब आपका बियर यहाँ पे एंटर कर चुका है जैसे टाइप का लग रहा है, करेक्ट। और यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा इंटेंसिटी यहाँ पे टूट रहा है, ऐसे ही हम लोग को फील हो रहा है। यहाँ पे हम लोग इसमें यही कंक्लूजन निकाल पा रहे हैं, करेक्ट। तो cipla का मैं बता दिया आपको कोई वन डे और वन वीक और वन मंथ में। तो हम लोग सीधा चलते हैं ट्वेंटी टू हंड्रेड का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज में। तो ट्वेंटी टू हंड्रेड बोल रहा है कि यहाँ पे जो भी रिवर्स ट्रायंगल बनाया हुआ है, जो कि मल्टीबैगर पैटर्न होता है, वो बनाया हुआ है और अच्छा खासा ब्रेकआउट भी हुआ है। बट यहाँ पे जो रिवर्स ट्रायंगल बना है, जैसे यहाँ पे देखिए एक चीज़, यहाँ पे जैसे रिवर्स ट्रायंगल बना हुआ है, ये शार्प था रिवर्स ट्रायंगल, बट यहाँ पे जो है डिस्ट्रॉय हो चुका है। तो इसका ये रिवर्स ट्रायंगल का कितना अच्छा, इसका कितना बुरा रहेगा आप लोग समझ पा रहे होंगे ऑलरेडी, क्योंकि ऑलरेडी जब भी, भी पैटर्न थोड़ा सा डिस्ट्रॉय हो जाता है तो इसका जो ब्रेकआउट होता है उतना सस्टेनेबल नहीं रहता है, करेक्ट। तो यहाँ पे मैं थोड़ा बियरिश हूँ इसी के, इसी चार्ट के सेगमेंट के ऊपर भी, करेक्ट। और यहाँ पे हम लोग यहीं पे बहुत अच्छा चीज़ आप लोग को सीखने के लिए मिलेगा। कैंडल स्टिक तो आप लोग देख पा रहे हो, उसके साथ मैं फिबोनाची भी ड्रॉ कर दिया हूँ। एक चीज़ आपको ध्यान में आएगा कि 614.73 लगभग 615, 615 के ऊपर कोई भी जो ग्रीन कैंडल बना है, बड़ा ग्रीन कैंडल, ओके, उसके साथ वॉल्यूम सपोर्ट में नहीं है, ओके। और जो भी रेड कैंडल बना है, एक, एक जो ये वाला रेड कैंडल बना था, ये वाला बड़ा रेड कैंडल बना था, यहाँ पे अच्छा खासा वॉल्यूम सपोर्ट में था, मतलब नेगेटिव वॉल्यूम सपोर्ट में था, करेक्ट। तो यहाँ पे आप लोग, आप लोग डिसीजन ले पा रहे होंगे कि आप लोग को क्या करना चाहिए। जो यहाँ से 615 से जो मूवमेंट था आपका 690, that is pure fake move, करेक्ट। तो यहाँ पे ऑलरेडी कंसोलिडेशन चल रहा है और जितना लग रहा है कि ये 615 के नीचे आने वाला है, तो अगर आप लोग यहाँ पे जो भी आप लोग का इन्वेस्टमेंट है यहाँ पे आ, कट कर सकते हो। अगर आप, आप लोग को कट करना नहीं है, रिस्क लेना नहीं है, तो आप लोग एक बार नीचे 615 के नीचे ही आप लोग को एवरेज करना है, उससे ऊपर एवरेज करना ही नहीं है। अगर फ्रेश बाइंग करेंगे तो आप लोग को वेट कर लेना चाहिए जब तक 615 के कितना नीचे जाता है और कितना तक नीचे जाएगा वो लोग वो चीज़ भी हम लोग डिस्कस करेंगे और इसके लिए हम लोग को थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। अगर चैनल के साथ आप लोग जुड़े नहीं हो, एक बार जुड़ जाइए सो that आपको इन्फॉर्मेशन मिल सके इसके ऊपर, करेक्ट। तो ये हो गया हम लोग का कैंडलस्टिक, यहाँ पे हम लोग का रेंज मिल गया कि 615 के नीचे जाएगा स्टॉक, करेक्ट। उसके बाद डाइवर्जेंस, यहाँ पे दो टाइप का डाइवर्जेंस बना है, दो टाइप नहीं एक टाइप का बना है लेकिन दो बार बना है, करेक्ट। यहाँ पे भी हायर हाई बना और यहाँ पे भी हायर हाई बना, यहाँ पे लोअर लो बना, यहाँ पे भी लोअर लो बना, लेकिन एक लाइन में नहीं आ रहा था तो एक डाइवर्जेंस हम लोग बोल नहीं सकते। ये दो बार डाइवर्जेंस बना है but same type of divergence बना हुआ है, करेक्ट। और यहाँ पे जो भी हायर हाई जो डाइवर्जेंस होता है हम लोग को पता है कि ये एक बियरिश डाइवर्जेंस होता है, करेक्ट। और यहाँ पे बियरिश डाइवर्जेंस मतलब ऑलरेडी थोड़ा सा नीचे गिर चुका है और यहाँ पे जो सेकंड डाइवर्जेंस बना यहाँ पे कंफर्मेशन आ गया कि नीचे ये स्टॉक जाएगा, अच्छा खासा जाएगा, करेक्ट। क्योंकि एक बार यहाँ पे चूक गया तो दूसरा बार तो पक्का जाना ही जाना है, क्योंकि यहाँ पे जितना उतना अच्छा कंफर्मेशन मिल जाता है जितना अच्छा इसका डाइवर्जेंस बनता है और जितना बार डाइवर्जेंस बना हुआ है, करेक्ट। तो यहाँ पे भी हम लोग को बियरिश दिख रहा है। और यहाँ पे जो भी निफ्टी के साथ कोरिलेशन, अभी जैसा हम लोग इसके ऊपर भी काफ़ी डिस्कस कर रहे हैं, तो यहाँ पे निफ्टी के साथ कोरिलेशन जो दिखेगा ये माइनस में दिखेगा, करेक्ट। अगर आपका व्यू निफ्टी के ऊपर बियरिश है तो भी कोई दिक्कत नहीं की बात नहीं है, जो भी आपका decision है cipla के ऊपर उसमें कोई चेंज होने वाला नहीं है, क्योंकि ये ज़्यादा डिपेंडेंसी उसका है ही नहीं, करेक्ट। तो यहाँ पे minus four point five zero point minus zero point zero four है निफ्टी के साथ कोरिलेशन, तो निफ्टी कहीं पे भी जाए इसका कोई इसके इसी स्टॉक के ऊपर कोई भी decision नहीं लेना चाहिए, इसके ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं गिरेगा, करेक्ट। तो मैं एक बार समराइज कर दूं, फाइव एट थर्टीन में हम लोग को नेगेटिव दिख रहा है तीनों टाइम फ्रेम में, करेक्ट। और यहाँ पे जो भी 2200 का है यहाँ पे ब्रेकआउट तो हुआ है, बट ब्रेकआउट को देख के आप फंस मत जाइएगा, यहाँ पे कंफ्यूजन की कंफ्यूजन होने का ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि यहाँ पे जो रिवर्स ट्रायंगल बना हुआ है वो ज़्यादा आपका वो डिस्ट्रॉय हो चुका है, ज़्यादा शार्प नहीं बना हुआ है। जैसे कि यहाँ पे बना हुआ था, जैसे 2003 में बना हुआ था, उसी टाइप का रिवर्स ट्रायंगल नहीं बना हुआ है, करेक्ट। और इसके बाद हम लोग का यहाँ पे कैंडल स्टिक में हम लोग को हम लोग को दिख रहा है कि जो भी 615 सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन के ऊपर जो भी मूवमेंट आया हुआ है ग्रीन कैंडल, वो सब फेक था बिकॉज उसके साथ वॉल्यूम सपोर्ट में नहीं था, ठीक है। तो आप लोग को 615 के नीचे ही काम करना होगा जब भी करना होगा। और यहाँ पे जो डाइवर्जेंस है, डाइवर्जेंस के हिसाब से ये भी एक बियरिश डाइवर्जेंस बना रहा है, करेक्ट, और ये कंफर्म भी कर चुका है। तो यहाँ पे जो निफ्टी के साथ कोरिलेशन है ये माइनस में है, तो निफ्टी का जो भी व्यू है उसका cipla के व्यू के साथ कोई लेन देन नहीं है। तो आप लोग इसमें इंडिपेंडेंटली निफ्टी के निफ्टी के साथ डिपेंडेंट ना हो के इसमें इन्वेस्टमेंट डिसीजन ले सकते हो, ठीक है। तो आज के लिए वीडियो इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो एक बार आप लाइक कर दीजिए, और कोई भी डाउट हो तो एक बार कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए, सो दैट मैं आपका डाउट क्लियर कर सकूँ, करेक्ट। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, thank you, thank you so much.